हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम आपको यह बताने जारों के कैसे हैं आप अपने VivoY15c Android Hold この में आप जो लॉक स्क्रीन पोस्टर सैटिंग को आपने enable कैसे कर सकते हैं यानि कि on कैसे कर सकते हैं ठीक हैं और यह lock screen postror setting जो है enable होने के बाद ही setting कैसे काम करती है आज इस video मैं आपको detail में जनकारी देने वालों तो चलिए हापे वीडियो का हम श्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने mobile phone में setting page open करना है ठीक है setting page को open कर लीजिए अपने mobile phone में Setting page में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको यह option मिलेगा Lock Screen and Wallpaper, इसे आपको select करना है, इसके अगले page में आपको नीचे यह option मिलेगा Lock Screen and Wallpaper, इसे आपको select करना है, इसके अगले page में आपको यह option मिलेगा Lock Screen and Wallpaper, इस option के ठीक सामने आपको यह button दिया हुआ है, इस button को आपक और राइट में करते हैं तो यहां पर कोई भी page open नहीं होता है ठीक है तो अब आपको करना क्या है कि आपको यह setting ना lock screen postal wallpaper की setting on करना है बटन on करना है तो यह आपका बटन blue color में on हो जाएगा यानि कि आपकी setting enable हो जाएगी अब देखिए setting enable होने के बाद आपके mobile phone की lock screen पर यह setting कैसे काम करती है हम अपने mobile phone की lock screen पर वापिस चलते हैं तो यह देखिए lock screen का page आगया अब यहाँ पर हम इस तरीकी से left में ऐसे करके slide करेंगे तो आपके lock screen के postal wallpaper आपको दिखाई देते हैं ठीक है तो यह lock screen poster setting ऐसे काम करती है enable होने के बाद अगर आपको अपनी mobile phone की lock screen पर वापिस जाना है तो आपको यह arrow बटन दिखाई देगा आपको सब सो पर इससे आपको एक बार दबाना है तो आप अपने mobile phone की lock screen पर आजेंगे यहाँ पर आप screen lock enter करके अपने phone को unlock कर पाएंगे तो इस setting ज में आपको सबसे ओपर यह option मिलेगा search icon का इसे आपको select करना है और यहाँ पर आपको search bar में type करना है lock screen poster ठीक है जो setting का name है यहाँ पर आपको पूरा type कर देना है तो आपको नीचे यह option शो जाएगा lock screen poster ठीक है तो यहाँ पर मैं आपको ध्यान रखना है कि आपको यहाँ पर जाता है और यहाँ पर आपको यह option मिल जाता है तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंड़ने का आपके mobile phone में